हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पैंट या फिर प्लाजो में जो साइड में जो पॉकेट होती है उस पॉकेट में आप चैन या फिर जिप कैसे लगा सकते हो। बहुत आसान तरीके से आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स, अगर आप घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। इस स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स हमसे ले सकते हो। तो दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीखते हैं कुछ नया। तो दोस्तों, अगर आप भी पैंट में पॉकेट लगाना चाहते हो तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये देखिए, ये पैंट का आगे वाला हिस्सा है और ये है पैंट का पीछे वाला हिस्सा। आगे वाले हिस्से पर ये देखिए, इसको उठा लिया मैंने, सिर्फ आगे वाले हिस्से को उठाना है। यहाँ पर जब आपने जहाँ पर पॉकेट बनती है ना, ये देखिए, तो पॉकेट के लिए जो अक्सर जो हमारा हाथ होता है डालने के लिए जो हम स्पेस छोड़ते हैं वो छोड़ते हैं हम छः इंच का। ये देखिए, छः भी रख सकते हो, पाँच भी रख सकते हो। आपको सबसे पहले यहाँ पर एक पेपर फोम या फिर पेस्टिंग चिपका लेनी है। देखिए, जैसे यहाँ पे मैंने चिपका रखी है, जितनी जगह पर आपका हाथ होगा ऊपर से आपको ये देखिए दो इंच के करीब, ये दो इंच ऊपर आपको इसको पहले छोड़ना है। दो इंच के बाद ही आपको टोटल छः इंच के दायरे में आपको एक पेस, पेपर फोम या फिर पेस्टिंग चिपकानी है और इधर से आपको आधा इंच का गैप रखना है। इसके बाद आपने उठाना है पॉकेट को। ये देखिए, ये है पॉकेट, और पॉकेट की लंबाई और चौड़ाई मैं आपको बताता हूँ इस प्रकार से। टोटल जो इसकी चौड़ाई है बारह इंच और इसकी जो लंबाई है वो लिए मैंने साढ़े चौदह, आप चौदह भी रख सकते हो, साढ़े चौदह भी रख सकते हो। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले ये जो पॉकेट है, पॉकेट को आपने इस प्रकार से नीचे की साइड रखना है। देखिए, इसको पॉकेट को पहले पूरा खोल लेते हैं। ये मैंने पॉकेट को पूरा खोल लिया और इस कपड़े को, यानी कि जो पैंट वाला आगे वाला हिस्सा है, इसको आपने यहाँ पर रखना है इसके बिल्कुल पास में, और आपने यहाँ से सिलाई की शुरुआत करनी है। सिलाई की शुरुआत आपको कहाँ से करनी है, इस निशान से सिलाई की शुरुआत करनी है और यहाँ तक लाकर आपने ये जहाँ तक ये मैंने पेस्टिंग चिपका रखी है ना पेपर फोम, यहाँ तक बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। सिलाई लगाते समय आपको याद रखना है, सिलाई आपकी इस पेपर फोम या फिर पेस्टिंग के ऊपर नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों, इस तरह से इस सिलाई को लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक कट लगाना होगा। ये देखिए, इस तरह से जितना भी आपका हाथ होता है ना इसमें पॉकेट में डालने के लिए, उस जगह पर आपको इस प्रकार से कट लगाना है। जैसे ये कट मैंने लगा लिया, आप ये देख सकते हो, ठीक है। कट लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको ये जो पॉकेट वाला पार्ट है ना, ये जो पॉकेट है, इस पॉकेट वाले हिस्से को आपने इस प्रकार से नाखून से थोड़ा सा इसको प्रेशर करना है इस प्रकार से। ये देखें, आराम से ये सेट हो जाता है। सेट होने के बाद अब ये जो मैंने कट लगाए थे, कट मैंने इसलिए लगाए थे ताकि इधर से ये अलग से ये जो कपड़ा है ना, ये वाला, ये निकल कर आ जाता है। ये देखिए, और यहाँ पर पेस्टिंग या फिर पेपर फॉर्म इसलिए लगाते हैं ताकि यहाँ पर जब आप इसमें पॉकेट चैन लगाओगे या फिर जिप लगाओगे तो यहाँ से बिल्कुल भी आपका लूज़ नहीं रहेगा, बिल्कुल कड़कपन रहेगा और बहुत परफेक्ट तरीके से फिनिशिंग के साथ इसमें चैन भी लगेगी। अब आपको क्या करना है, अब यहाँ पर आपको चैन को अटैच करना है। तो दोस्तों, अब इसमें आपको लगानी है चैन। आपकी जानकारी के लिए मैं बता देता हूँ, मैं आपको केवल समझाने के लिए अलग कलर की जो चैन है यूज़ कर रहा हूँ, आपको सेम कलर की ही चैन लगानी है। ये देखिए, पैंट है हमारी रेड कलर की और चैन लगा रहा हूँ मैं पर्पल कलर की। अब चैन को लगाना कैसे, जैसे, जैसे कि आप देख सकते हो मेरे पास चैन है, तो चैन के नीचे इस प्रकार से जो लॉक होता है ना, इस लॉक से आपको ये देखिए ये जो कट है, कट कम से कम आधा इंच आपको ऊपर रखना है। ये देखिए इसको मैंने आधा इंच ऊपर रखा है और बिल्कुल ऊपर इसके ये देखिए बिल्कुल सेंटर में आपने इसको रखना है इस प्रकार से, और यहाँ से आपको सिलाई की शुरुआत करनी है। देखें बिल्कुल सेंटर में इसको रख लिया मैंने और शुरुआत आपको यहाँ से करनी है इस प्रकार से। देखें तो दोस्तों ये देखिए इस प्रकार से इस सिलाई को लगाने के बाद आप देख सकते हो ये जो जिप है, जिप का ये वाला हिस्सा बिल्कुल नज़र नहीं आएगा क्योंकि नीचे की तरफ रहा है और ये चैन आराम से आपकी कहाँ तक बंद हो रही है, ऊपर तक। अब आपको क्या करना है, अब आपको इसमें जो पॉकेट का काम है ना उसको कंप्लीट करना है। कैसे, तो पॉकेट जब हम बनाते हैं तो इस प्रकार से देखिए ये जो पॉकेट है हमारी इस प्रकार से आपको कुछ नज़र आएगी। लेकिन इससे पहले आपको क्या करना है, नीचे वाला काम है ना ये वाला, इसको कंप्लीट कर लेते हैं। इसको हम लगाते हैं गुम सिलाई इस तरह से। ये देखें पहले इसमें मैं गुम सिलाई लगा लेता हूँ, फिर उसके बाद आगे का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों जैसे नॉर्मल पॉकेट की तरह ही हमने इसको बना लिया है और मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बना भी रखी हैं कि पॉकेट कैसे बनाई जाती है। अगर आपको पॉकेट बनानी नहीं आती तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हो। लेकिन आज की वीडियो का जो मेन हमारा मुद्दा है वो ये है कि पॉकेट में जिप कैसे लगाएं। तो ये देखिए इस प्रकार से नीचे का काम मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब इसको आपको साइड से जोड़ना है। ये देखिए ये जो अलग-अलग पार्ट ना सारे के सारे, इनको आपस में ऐसे मिला लें। ये देखिए बिल्कुल बराबर रखते हुए, ठीक है, ऊपर से भी बिल्कुल बराबर। ये देखिए अब आपको जो ऊपर से जो सिलाई की शुरुआत है करनी कैसे, तो उसके लिए पहले थोड़ा सा आपको इस लॉक को थोड़ा सा खोलना पड़ेगा नीचे के साइड। ये देखिए यहाँ से बिल्कुल बराबर, और यहाँ से भी ये जो जिप है इसको यहाँ से बिल्कुल बराबर रखते हुए इसके साथ ही ये देखिए ये चैन को थोड़ा बिल्कुल खींच के रखना है, लूज़ नहीं छोड़ना। लूज़ छोड़ोगे तो चैन थोड़ा लूज़ पन आ गया तो दिक्कत आ जाएगी। बिल्कुल इसको बराबर रखें और इस वाले पार्ट को, इस वाले चैन को तो भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, इस वाले को आपने इसके साथ जोड़ना है। ये देखिए, और यहाँ से सिलाई की शुरुआत करनी है। अब चैन के साथ साथ सिलाई लगाते जाओ। यहाँ से धागे को कट कर लेते हैं। तो अब आप देखें चैन जो है इस प्रकार से हमारी यहाँ तक लग चुकी है। लेकिन मेन बात क्या है, मेन बात ये है कि इसका जो बैक है अब इसके साथ कैसे अटैच करना है। तो अब मैं आपको बताता हूँ बैक पे सिलाई कैसे लगानी है। तो दोस्तों ये देखिए ये है हमारा पॉकेट, ठीक है, ये फ्रंट वाला पार्ट है। अब बैक वाले पार्ट के ऊपर आपने इस पॉकेट को ऐसे रख लेना है, यहाँ से बिल्कुल बराबर, ठीक है। शुरुआत जो है पैंट की आपको नीचे से करनी है, यहाँ से मतलब आपको सिलाई लगानी है। अब सिलाई को कैसे लगाना है इसके लिए मैं आपको लेकर चलूँगा मशीन पर।
तो अब इस सिलाई को लगाते समय आपको क्या करना है, ये देखिए, ये जो सिलाई लगाई थी ना हमने, ये वाली जो आपको दिख रही है, इसके बिल्कुल पास पास में आपको सिलाई को लगाना है, मतलब थोड़ी सी दूरी रखनी है ताकि वो जो नीचे जो चैन है, चैन आपकी कवर हो जाए। और सिलाई को बिल्कुल धीरे धीरे आसानी से लगाएं, ऐसा ना हो कि चैन जो सुई है आपकी इस रनर के साथ साथ चढ़ जाए, तो बिल्कुल धीरे धीरे प्यार से सिलाई को लगाना है। और इसके बाद मशीन को एक बार थोड़ा बाहर निकालें इस तरह से, और ये जो इसका रनर है ना, ये वाला, ये देखिए, ये इसका जो ड्राइवर है इसको थोड़ा खोलो इस प्रकार से, और फिर अब इस सिलाई को कंटिन्यू कर लो। तो सिलाई मैंने लगा ली है। अब एक बार आपको मैं दिखा देता हूँ किस प्रकार से जो हमारी पॉकेट है, ये देखिए, ये हमारी पॉकेट इसमें आसानी से लग चुकी है, आप देख सकते हो। ये चैन है और इसको मैंने इस प्रकार से हाथ डाला और इस जिप को मैं इस प्रकार से बंद करके आपको दिखाता हूँ। हमारी जो चैन है बहुत फिनिशिंग के साथ लग चुकी है और हालांकि थोड़ी बहुत जो नज़र आ रही है उसके पीछे कारण ये है क्योंकि ये चैन है अलग रंग की और जो हमारा पैंट है, पैंट का जो कलर है वो है रेड कलर का। तो इस प्रकार से दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कैसे आपको जिपर लगाना है, चैन लगानी है। रही बात इस सिलाई की, तो यहाँ पर सिलाई लगाते हैं इस प्रकार से और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम यहाँ से कट कर लेते हैं, ये देखिए। तो आज की वीडियो में यहीं पे समाप्त करता हूँ और उम्मीद करता हूँ आपको जो चैन लगाने का तरीका है काफ़ी हद तक पसंद आया होगा। अगर आपको आज की वीडियो का ट्यूटोरियल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.